Hey kids, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं खुशी भटनागर और आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी class 3rd का Chapter नंबर 10। और Chapter नंबर 10 का नाम है kyonjimal aur kaise kaisliya। तो ये Chapter है, जैसा कि मैंने बताया था, दो दोस्तों का, जो बड़े ही अलग तरह के दोस्त हैं और बड़े बड़े ही अलग तरह के इंसान हैं। जो क्यों से क्योंजीमल हैं, वो क्योंजीमल हर बात पे कहते हैं क्यों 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 क्यों, और जैसे जो कैसे से कैसलिया है वो हर बात बोलता है कैसे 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 कैसे। तो ये जो दो, जो दोनों दोस्त हैं, जब भी किसी से मिलते हैं तो उसको पका देते हैं अपनी बात हर बात पे क्यों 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 क्यों, और हर बात पे कैसे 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 कैसे। तो इतना ज़्यादा कैसे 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 होता है, इतना ज़्यादा क्यों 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 होता है कि इंसान उनसे परेशान होकर फुर्र हो जाता है। तो अब आपको मेरी बात पे विश्वास नहीं है तो चलिए कहानी पढ़ते हैं और आप समझ जाएंगे कि कितनी ज़्यादा वो लोग हमें परेशान करते हैं इस तरह की चीज़ें करके। तो आपको उसके लिए आना पड़ेगा पेज नंबर 8585 पे। जैसे ही आप पेज नंबर 8585 पे आएंगे तो आपके सामने कहानी जो है वो शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो कहानी पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अपनी पेंसिल निकाल लीजिए और रीडिंग करना स्टार्ट कीजिए। तो इनमें इनसे मिलिए, ये है क्योंजीमल। बार बार पर पूछ देते हैं क्यों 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 क्यों, भले ही आप इस जवाब देते बने या नहीं, पता नहीं क्यों। अरे ये हैं उनके दोस्त कैसे कैसलिया, ये भी कोई काम नहीं है, मौका लगते ही पूछ देते हैं कैसे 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 कैसे। तो वो यही बता रहे हैं कि दो दोस्त हैं क्योंजीमल और कैसे कैसलिया, ये दोनों मौका लगते ही छोड़ते नहीं है मौके को, हर मौके पे क्यों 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 क्यों, कैसे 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 कैसे, इस तरह के जवाब पूछ के परेशान करते हैं। भूले भटके कभी दोनों में से एक साथ मुलाकात हो गई तो क्यों और कैसे के बीच ही भटकते रहेंगे आप। अगर भूले भटके हम लोग कभी इन दोनों से मिल लिए तो हम क्यों कैसे क्यों कैसे क्यों कैसे के ही जवाब देते रहेंगे। क्यों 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 कैसे कैसे कैसे, पढ़िए और पता कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेज नंबर 8686 पे आ जाइए, जल्दी से पेज नंबर 8686 पे आ जाइए। और उसमें गुरुजी नमस्ते, किधर चले? दोनों लोग गुरुजी से मिले, ये हैं हमारे गुरुजी, और दोनों ही क्योंजीमल और कैसलिया, इन दोनों से मिले, ये दोनों गुरुजी से मिले। तो उनने बोला नमस्ते, जरा बाजार जा रहा हूँ। तो क्योंजीमल बोला बाजार क्यों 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 क्यों? उनने बोला गेहूं पिसवाना है इसलिए। तो कैसलिया बोला बाजार कैसे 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 कैसे? तो गुरुजी बोले साइकिल पर, वैसे निकला तो पैदल था, पर थैली देखकर शिवदास ने अपनी गाड़ी दे दी। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या पढ़ते हैं, बहुत ही मजेदार है।
अब आगे पढ़ते हैं, सेम पेज है, ठीक है। अच्छा गेहूं पिसवाना है, फिर क्योंजीमल क्यों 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 क्यों? फिर गुरुजी बोले अरे आटा जो चाहिए तो कैसलिया पिसवाना है, कैसे कैसे कैसे? तो उनने बोला चक्की में भाई। तो फिर क्योंजीमल आटा क्यों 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 क्यों? तो बोले क्यों भैया रोटी नहीं बनाएंगे? तो फिर से कैसलिया रोटी कैसे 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 कैसे? फिर अरे आटा, अरे आटे को सनेंगे, वो बेलेंगे, तवे पर पकाएंगे और आग पर फुलाएंगे। तो फिर से बोला क्योंजीमल सनेंगे क्यों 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 क्यों? फिर सुनो सने आटे में थोड़ा पानी रहता है ना, आग पर तपने से यही पानी भाप बन जाएगा, बीली हुई रोटी को पकाता है इसलिए सनेंगे। सन्ना मतलब आपको पता है, यहाँ पे आपको एक छोटी सी पिक्चर दिख रही होगी, ये सारी, इसको कहते हैं सन्ना। कभी मम्मी आपकी देखा होगा आपने, एक आटा निकालती हैं, उसमें थोड़ा सा पानी निकालती हैं, थोड़ा सा नमक डालती हैं और उस आटे को सन्ना स्टार्ट करती हैं। और पहले तो आटा पूरा बिखर जाता है, फिर धीरे धीरे वो मर जाता है और रोटी सेकने के लिए हमें आटा मिल जाता है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। आटा आ, फिर उसके बाद आपको आना पड़ेगा पेज नंबर 8787 पे। पेज नंबर 8787 पे जैसे ही आएंगे तो फिर सनेंगे कैसे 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 कैसे? तुमने कभी देख, फिर गुरुजी बोले तुमने कभी देखा नहीं है क्या, परात पर आटा निकालेंगे, चुटकी भर नमक डालेंगे और फिर धीरे धीरे एक हाथ से पानी डालते हुए सम, सन्ना शुरू करेंगे। पहले पहले सारा आटा बिखरेगा, फिर समटेगा और अच्छे से सन लेगा, समझे? अच्छा परात पर क्यों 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 क्योंजीमल बोला, और कैसे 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 कैसे? कैसलिया बोला गुरुजी तुम लोगों के क्यों और कैसे में मेरी चक्की की दुकान बंद हो जाएगी। वो फिर परेशान हो गए उनके क्यों और कैसे से। तो गुरुजी बोले तुम लोगों के क्यों और कैसे में ना मेरी चक्की की दुकान बंद हो जाएगी। तो फिर बोले बंद हो जाएगी क्यों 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 बंद हो जाएगी, कैसे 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 कैसे? लेकिन तब तक तो गुरुजी लेकिन तब तक गुरुजी साइकिल पर सवार फुर्र हो गए थे, क्योंकि उनके क्यों कैसे में नहीं तो वो वहीं पे खड़े रह जाते और उनका काम भी नहीं होता। तो यही थी क्योंजीमल और कैसलिया की कहानी, जिसमें क्योंजीमल क्यों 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 और कैसलिया कैसे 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 बोलकर सबको परेशान करते थे। ठीक है, चलिए अब ये कहानी खत्म हुई है पर एक्सरसाइज अभी बची हुई है, तो हम एक्सरसाइज करते हैं। एक्सरसाइज के लिए आना पड़ेगा आपको पेज नंबर 8888 पे, जहां पे ऊपर लिखा है तुम्हारी समझ में क्या आया। तो देखते हैं, तीन प्रश्न हैं। सबसे पहला प्रश्न है गुरुजी थैली में क्या लिए जा रहे थे?
उनके पास क्या था। तो फिर उसके बाद क्या है, क्योंजीमल और कैसे कैसलिया से मिलने पर तुम दोनों के बीच में क्यों भटकते रह जाओगे। और तीसरा, शिवदास ने गुरुजी के थैली को देखकर अपनी गाड़ी क्यों दे दी। तो इन सबको हम उत्तर देख लेते हैं। आइए अपना कॉपी पेन निकाल लीजिए और उत्तर को लिखना शुरू कीजिए। सबसे पहले गुरुजी की थैली में क्या था, तो गुरुजी जा रहे थे आटा पिसवाने। तो आटा के लिए बनने के लिए क्या होना चाहिए, गेहूं। तो उनकी थैली में था गेहूं। तो ये लिखा हुआ है गुरुजी की थैली में गेहूं लिए जा रहे थे। फिर है क्योंजीमल और कैसे कैसलिया से मिलने पर तुम दोनों के बीच क्यों भटकते रह जाओगे। ऐसा क्या होगा कि, कि तुम दोनों के बीच भटकते रह जाओगे, तो क्योंकि वे दोनों अपने बेकार ही प्रश्नों के क्यों क्यों और कैसे कैसे में हमें उलझाए रह जाएंगे और उनके प्रश्नों का कभी अंत नहीं है। जी हाँ, अब जो भी बोलोगे उस पर वो क्यों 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 क्यों, कैसे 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 कैसे, इसी तरह के प्रश्न बार बार पूछते रहेंगे। उनके प्रश्न का कोई अंतर नहीं है, इसलिए हम उनकी बातों में भटक जाएंगे। आखिरी प्रश्न था, शिवदास ने गुरुजी की थैली देखकर अपनी गाड़ी क्यों दे दी थी, कि उन्हें थैली देखी और गाड़ी दे दी? क्योंकि शिवदास ने गुरुजी की थैली देखकर अपनी गाड़ी इसलिए दे दी क्योंकि उन्हें गुरुजी के बुढ़ापे पर दया आ गई होगी। उन्होंने सोचा होगा गुरुजी पैदल चल के गेहूं का इतना सारा आटा कैसे लेके आएंगे, वो गाड़ी से आराम से ले आएंगे, इसलिए उन्होंने गाड़ी दे दी ही होगी। तो ये तीन उत्तर हैं, एक दो तीन। इन्हें फटाफट से लिख लीजिए अपनी कॉपी में, जिससे हम आगे बढ़ सकें। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे और देखते हैं इस पेज में और कौन सी एक्सरसाइज है। तो रोटी एक नाम अनेक, रोटी को अलग अलग जगहों पर अलग नाम से पुकारा जाता है। कुछ और नाम पता कीजिए। तो यहाँ पे चार खाने हैं जो रोटी को हम अलग नाम से बुलाते हैं, वो नाम हमें यहाँ पे लिखना है। तो आइए देखते हैं कि हम और नामों से क्या बुलाते हैं। पराठा, चपाती, फुल्का और नान, इन नामों से हम रोटियों को बुलाते हैं। चपाती, पराठा, फुल्का और नान। तो ये चीजें अपनी बुक में ही चारों लिख लीजिए, जो चार डैश लगे होंगे, एक दो तीन चार, तो इन चारों डैश पे वो चीजें लिख लीजिए। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं आगे अगले एक्सरसाइज पे। अगली एक्सरसाइज है, तुम्हारे घर में आटा सनने को क्या कहा जाता है? आटा गूंधना, आटा गलाना, आटा मलना या फिर कुछ और। हमारे घर में मम्मी से पूछो, मम्मी आप जो आटा गूंथती हो, हमारे घर में गूंदना और मलना कहा जाता है मेरे घर में स्पेशली, स्पेशली। आपके घर में क्या कहा जाता है आटा को सनने के लिए? तो आइए देखते हैं। आप लोग हमारे जैसे आटा गूंथना लिखा हुआ है, सेम मेरे घर में भी आटा गूंथना या आटा को हम मलना भी कहते हैं। तो आपके घर में जो भी कहा जाता है आप वो चीज़ यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, आइए अलग देखते हैं आगे एक्सरसाइज क्या है। आगे है, गुरुजी कौन से आटे की रोटी खाते हैं?
अपने साथियों और घर के बड़ों से पता कीजिए कि क्या किसी और चीज़ से भी रोटी बनाई जाती है, उनके नाम लिखो। यदि उसका दाना या बाली मिलती है तो उसे भी अपनी कॉपी में चिपका के देखो, ठीक है। तो हम पूछेंगे, मैं आपको नाम बता सकती हूँ पर आपको वो चीज़ ढूंढ के चिपकानी पड़ेगी, ठीक है। तो गुरुजी गेहूं के आटे की रोटी खाते थे। अब गेहूं के अलावा ज्वार, बाजरा, मक्के के आटे की रोटी भी बनाई जाती है। तो वो तो गेहूं की खाते हैं, बट गेहूं के अलावा भी ज्वार, बाजरा और मक्के की रोटी भी बनाई जाती है। ये चीज़ें अगर आपने नहीं देखी होगी तो गूगल पे सर्च भी कर सकते हैं, मम्मी से पापा से पूछ के उनकी फ़ोटो भी देख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, रोटी क्या ऐसे बनेगी? आटे को सनेंगे, गेहूं को पिसवाएंगे, आग पर फुलाएंगे, तवे पर पकाएंगे, चकले पर बेलेंगे, गरम गरम खाएंगे, नहीं तो फिर कैसे? तो ये क्या सही तरीका है? थोड़ा उबड़ खाबड़ तरीका नहीं लग रहा? आइए इसका सही तरीका देखते हैं। तो सबसे पहले हम गेहूं को पीसेंगे, फिर आटे को सनेंगे, फिर चकले पर बेलेंगे, फिर तवे पर पकाएंगे और फिर आग पर फुलाएंगे और फिर गरम गरम खाएंगे। तो वो जो था ऊपर नीचे था, हमने इसे सही सीक्वेंस में लगा दिया है। अब इस चीज़ को आप लिख लें। चलिए ठीक है, अब आपने लिख लिया होगा। अब हम बढ़ते हैं अगले पेज पे, अगली एक्सरसाइज पे। जो अगला पेज इसलिए क्योंकि वो पेज हमारा खत्म हो चुका है, हमने सारी एक्सरसाइज उसकी कर ली है। पेज नंबर 8989 पे आ गए हैं हम। अब पेज नंबर 8989 पे अगले प्रश्न है, गुरुजी ने कैसे कैसलिया को समझाया कि आटा कैसे सना जाता है। अब तुम घर पर किसी को रोट किसी को रोटी बेलते हुए देखो और लिखो कि रोटी कैसे बेली जाती है, ठीक है। तो हम किस तरह से लिखेंगे? अगर हम अपनी मम्मी को देखेंगे कि रोटी कैसे बेली जाती है तो अपनी माता जी को रोटी बेलते हुए देखो और बेलने का तरीका देखो कि किस तरीके से वो बेल रही हैं। तो आज जाके सब लोग आप लोग देखना कि मम्मी रोटी कैसे बेलती हैं। अब आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न क्या है? रोटी बनाने के लिए कितना कुछ करना पड़ता है, जैसे कि सन्ना, पहले गेहूं पिसवाओ, फिर आटा सलो, फिर रोटी बेलो, फिर तवे पे सेको, कितना कुछ करना पड़ता है। तो पता करो और लिखो इन्हें बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा, जैसे कि चाय बनाने के लिए, सब्जी बनाने के लिए, दाल बनाने के लिए, हलवा बनाने के लिए, लस्सी बनाने के लिए हम क्या क्या चीज़ें करेंगे। तो आइए देखते हैं। कभी आपने बनाया तो होगा नहीं अभी, पर कभी बनाना पड़े या मम्मी को देखो तो समझ में आएगा कि कैसे बनता है। चाय बनाने के लिए क्या करते हैं, एक बर्तन लेते हैं, बर्तन में बर्तन में थोड़ा पानी लेते हैं, गैस चालू करते हैं, पानी जब गर्म हो जाता है तो उसमें चाय पत्ती डाल देते हैं, उबल उबाल आने पर उसमें चीनी और दूध डाल देते हैं और थोड़ी देर बाद आप चाय छान के पी सकते हैं। सब्जी बनाने के लिए सब्जी को अच्छे से धोते हैं, फिर सूखे कपड़े से पोंछ कर और उसे काटते हैं सब्जी को। फिर गैस पे कढ़ाई रखते हैं और उसमें थोड़ा सा तेल डाल देते हैं, सरसों का या रिफाइंड कोई भी तेल डाल सकते हैं। तेल के गर्म होने पर उसमें प्याज, हरी मिर्च डालते हैं। जब उनमें गुलाबी से हो जाए तो उसमें हम कटी सब्जी डालकर भून लेते हैं, जो हमने सब्जी बनाने वाले हैं वो डाल देंगे। उसके बाद फिर मसाले डालते हैं, जैसे धनिया, मिर्च, हल्दी, काली मिर्च आदि, ये सबके पाउडर डाल देते हैं और नमक डालते हैं और थोड़ी देर में हमारी सब्जी जो है वो तैयार हो जाती है। और क्या चीज़ें थी, दाल कैसे बनती है, तो दाल की अच्छी तरह से आप दाल को धो लें और फिर प्रेशर कुकर में उसे डाल दें। फिर उसमें पानी, नमक, हल्दी भी डाल दें और उसके बाद कढ़ाई में थोड़ा सा घी डालें। घी में जीरा, प्याज, हरी मिर्च और अन्य मसाले डालकर पकाएं। पकाने के बाद जब सारी चीज़ें तर, अच्छी तरह से पक जाएं तो उसमें एक उबाली दाल डालकर गैस पर उतार लें। इस प्रकार से स्वादिष्ट दाल बन जाती है। जो दाल आप उबाल रहे हैं कुकर में वो उबल जाएगी और जो कढ़ाई में आपने उसका छौंक बनाया, दोनों को मिक्स कर दें तो दाल बन जाती है। अगला है हलवा कैसे बनाते हैं, तो कढ़ाई की आंच पर रखकर उसे अच्छी तरह गर्म कर लें। फिर उसे उसमें घी डाल लें। उसके बाद उसमें थोड़ा बेसन या सूजी डाल दें। सूजी डालने के बाद उसे धीमी आंच पर थोड़ी देर भूनते रहें। जब बेसन या सूजी थोड़ी सी गुलाबी हो जाए तो उसमें पहले चीनी और फिर पानी डालकर तेज़ी से चढ़ा दें और गाढ़ा होने पर आपका हलवा बन जाएगा। फिर आखिरी है लस्सी। लस्सी बनाने के लिए दही को गहरे बर्तन में डालकर राई से बिलोते बिलोते रहें, यानी डग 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 करते रहें। फिर उसमें चीनी डालकर चलाएं। परोसने पर हम उसमें बर्फ़ के टुकड़े भी डाल सकते हैं। तो आपकी सारी चीज़ें इस तरह से बन जाएगी। इन्हें आप लिख लीजिए और ये आपके सामने उत्तर है। इन्हें वीडियो को पॉज करिए, पहले ये दोनों चीज़ें लिख लीजिएगा, फिर इस पे यहाँ पे पॉज करिएगा और ये दोनों चीज़ें लिख लीजिएगा। ठीक है, तो इसके साथ आपकी एक्सरसाइज हो जाएगी। अब आते हैं हम अपने पेज पे। तो हमने ये सारी चीज़ें बनाना सीख लिया, अब आप लोग मास्टर शेफ बन चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। नीचे कुछ आटों के नाम लिखे, उनके दाम पता करो। तो आटे का नाम है मक्का, बाजरा, चना। इनका कितना दाम है, मतलब कितने किलो में ये कितने रुपए के मिलते हैं। ठीक है, तो हम इनका दाम देख लेते हैं। तो मक्का जो मिलता है वो एक किलो मिलता है तीस रुपए का अभी के टाइम पे। बाजरा एक किलो मिलता है पंद्रह रुपए का। और मक्की, बाजरा, मक्का और क्या था एक तीसरा, चना, ये आखिरी भी है चना। ठीक है, चना एक किलो मिलता है चालीस रुपए का। ठीक है, तो हमने यहाँ पे सबके प्राइस लिख लिए हैं, आप लोग लिख लीजिए आराम से, बुक में ही लिखना है ये तो। फिर हम बढ़ेंगे आगे।
चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे अगले पेज पे। अगला पेज है पेज नंबर 9090। पेज नंबर 9090 पे हम गेहूं पिसवाने आटे की चक्की पर जाते हैं। हम इन कामों के लिए कहाँ जाएंगे? आटा खरीदने, पंचर बनवाने, दूध खरीदने, जूते की मरम्मत करवाने, सुराही खरीदने, कापी किताबें खरीदने और बाल कटवाने। इन सब चीज़ों के लिए हम कहाँ कहाँ जाएंगे? बहुत सारी चीज़ें तो आपको पता होंगी, मैं जानती हूँ, फिर भी हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो आटा खरीदने हम कहाँ जाएंगे? हम जाएंगे परचून या आटा चक्की की दुकान पे। पंचर बनवाने हम जाएंगे पंचर बनवाने वाली दुकान पे, ठीक है, जहाँ पे पंचर वगैरह बनते हैं। दूध खरीदने हम जाएंगे कोई भी डेयरी पर, ठीक है। जूते की मरम्मत कराने जाएंगे हम मोची के पास। सुरही खरीदने जाएंगे कुम्हार के यहाँ। कॉपी किताब खरीदने के लिए स्टेशनरी जाते हैं और बाल कटवाने के लिए सैलून यानी कि नाई के पास जाते हैं, ठीक है। तो हमने देख लिया कौन सी जगह पे हम कहाँ कहाँ जाते हैं। आप वीडियो को पॉज करके आराम से लिख सकते हैं, ये सारी चीज़ें बुक में ही लिखनी है, पेंसिल से आराम से लिख लें और फिर मेरे साथ आगे बढ़ें, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं अगली एक्सरसाइज। अगली एक्सरसाइज है अपने घर के पास आटा चक्की पर जाओ और पता करो कि वहाँ क्या पिसता है, आटा चक्की किस चीज़ से चलती है और दिन में चक्की को कितनी बार रोका जाता है। तो आपको एक दुकान में जाना है, आपके पास आटा चक्की होगी, मम्मी से पूछो आटा चक्की कहाँ है घर के पास, वहाँ जाइए और वहाँ पे जाके आपको देखना है कि वहाँ कौन सा आटा पिसता है, किस चीज़ का आटा पिसता है और आटा चक्की किस चीज़ से चलती है, कैसे वो चलती है, आटा चक्की का चलने का क्या प्रोसीजर है और दिन में चक्की को कितनी बार रोका जाता है, ये सब चीज़ें आपको पता करनी है, ठीक है। तो आपको ये देखो वहां पे हो सकता है गेहूं, चना, चावरा, बाजरा, मक्का, चावल में से कोई भी चीज पिस सकती है। आटे की चक्की किससे चलती है? आटे की चक्की बिजली यानी लाइट से चलती है और दिन में कितनी बार, 4 से 5 बार उसे रोका जाता है, ठीक है। तो इसके साथ आपकी ये पेज भी खत्म हुआ। अब हम बढ़ते हैं अगले और आखिरी पेज पे जो है पेज नंबर 91। पेज नंबर 91 की एक्सरसाइज है कैसे बनेगी रोटी। नीचे रसोई की कुछ चीजें यहाँ पे आपको दी गई हैं, उन्हें देखकर बताओ कि रोटी बनाने में कौन सी कौन सी चीज का इस्तेमाल नहीं होता है। तो ऐसी चीजों का इस्तेमाल किस काम के लिए किया जाता है? यहाँ पे जो चीजों का इस्तेमाल रोटी के लिए नहीं होता है तो किस काम के लिए होता है? तो आइए देख लेते हैं और कर लेते हैं ये भी हम फटाफट। तो सबसे पहले तो चकला बेलन। तो अच्छा, रोटी का, रोटी बनाने के लिए क्या क्या चीजों का इस्तेमाल होता है? तो सबसे पहले आपको देखिएगा ये रहा चकला और ये रहा बेलन, ये है चकला, ये है बेलन, इन दोनों का इस्तेमाल होता है रोटी को बेलने के लिए। फिर है कप और प्लेट, जैसे कि ये कप और प्लेट होता है चाय पीने के लिए। फिर है कढ़ाई, तो कढ़ाई होता है सब्जी बनाने के लिए। और चिमटा, चिमटा होता है रोटी सेकने के लिए, ठीक है, और रोटी को फुलाने के लिए। तो हमने ये चीजें लिख ली हैं, अब आप लोग भी इसे लिख लें।
और इसी के साथ अगर आप लोग पॉज करके लिख लीजिएगा और इसी के साथ हमारा जो चैप्टर है वो भी हो जाएगा फिनिश। अब आपको मेरा कोई भी टॉपिक और कोई भी चैप्टर अगर यूट्यूब पे नहीं मिलता है तो गूगल पे जाइए, टाइप करिए magnet brains डॉट कॉम और सर्च करिए। जैसे ही आप सर्च करेंगे वेबसाइट आपकी ओपन हो जाएगी। नीचे आपको क्लासेस दिख ही रही हैं, आप अपनी क्लास 3rd पे क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके सारे सब्जेक्ट्स आपके सामने आ जाएंगे। जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है उस सब्जेक्ट पे आप क्लिक कीजिए। जैसे आपने हिंदी पे क्लिक किया तो हिंदी Rimjhim Book के सारे चैप्टर्स जो है आपके सामने आ जाएंगे। जो भी चैप्टर आपको देखना है उस पर क्लिक कीजिए, तुरंत वीडियो जो है स्टार्ट हो जाएगा। तो इसी तरह कोई भी चैप्टर, कोई भी टॉपिक किसी भी क्लास का आप फाइंड आउट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो हमने एक चैप्टर और कंप्लीट कर लिया है अपनी हिंदी Rimjhim Book का चैप्टर नंबर 10। इसी तरह से बाकी बचे हुए चैप्टर भी हम साथ में करेंगे, साथ में पढ़ेंगे, हर एक एक्सरसाइज भी साथ में करेंगे। तो तब तक के लिए बने रहिए Magnet Brains के साथ और करते रहिए like, subscribe and share. Thank you.